नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की 7 बजे की 7 बड़ी खबरों पर। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का शनिवार को अमेठी में रोड शो। वहीं झांसी और बांदा में अमित शाह की रैली। विपक्ष को बताया देसी अंग्रेज, बोले राहुल बाबा के इंडी अलायंस का सुपड़ा साफ। ललितपुर में जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने झांसी लोकसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी अनुराग शर्मा के लिए वोट मांगे। अमित शाह ने विपक्ष को देसी अंग्रेज बताते हुए उन पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि 4 चरण में पीएम मोदी 270 सीटें लेकर तीसरी सेंचुरी की तरफ आगे बढ़ गए। राहुल बाबा के इंडिया अलायंस का सुपड़ा साफ हो गया है। पीएम मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। स्वामी प्रसाद के पुत्र उत्कृष्ट congress में हुए शामिल, मनोज पांडे के खिलाफ लड़ चुके हैं चुनाव। स्वामी प्रसाद मौर्य के बेटे उत्कृष्ट मौर्य उर्फ अशोक मौर्य शनिवार को congress में शामिल हो गए। इसे मौर्य वोटों को congress में डाइवर्ट करने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है। congress ज्वाइन करने पर प्रियंका गांधी ने उनका स्वागत किया। एक स्पीच पर congress नेता अजय राय को नोटिस, पीएम पर अमर्यादित टिप्पणी का आरोप। varanasi loksabha seat से इंडी गठबंधन के प्रत्याशी और congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय को निर्वाचन कार्यालय से हेट स्पीच देने पर नोटिस जारी किया गया। उन पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पीएम के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करने पर शिकायत की गई है। congress नेता प्रियंका गांधी ने शनिवार को congress प्रत्याशी किशोरी लाल शर्मा के समर्थन में रोड शो किया। इस दौरान उन्होंने कार्यकर्ताओं से एकजुट होकर चुनाव जिताने की अपील की है। प्रियंका गांधी ने चुनाव प्रचार के आखिरी दिन मंदिर और गुरुद्वारे में किए दर्शन, महापुरुषों की मूर्ति पर किया माल्यार्पण। इन दोनों ही सीटों पर 20 मई को मतदान होना है। बलरामपुर में मीडिया से बात करते हुए सपा अध्यक्ष akhilesh yadav का भाजपा पर तंज, कहा भाजपा हार नहीं रही है, भाजपा चुनाव हार चुकी है। उनकी भाषा और उनके भाषण से पूरे देश की जनता जान चुकी है कि उनका काउंटडाउन शुरू हो गया है। जितनी ऊंचाई पर जाना था वो जा चुके हैं, अब उन्होंने लुढ़कना शुरू कर दिया है। 400 पार। फ्री में नारियल पानी पीना पड़ा भारी, सिपाहियों पर एक्शन। पीआरवी में तैनात एक महिला सिपाही समेत 4 लोगों को आज शनिवार को अपर पुलिस आयुक्त law and order Harish Chandra ने लाइन हाजिर कर दी है। इन चारों का बीते गुरुवार को एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था, जिसमें पीआरवी में तैनात एक महिला सिपाही समेत 4 लोग फ्री में नारियल पानी मांग रहे थे। नारियल पानी विक्रेता के मना करने से नाराज पुलिसकर्मियों ने उसके साथ मारपीट की थी। ताजनगरी में पारा आसमान छूने को बेताब, सड़कों पर सन्नाटा, तापमान 46 डिग्री के पार। agra में आसमान से मानो आग बरस रही है। agra की गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। शुक्रवार को सीजन का सबसे गर्म दिन रहा। अधिकतम तापमान 46.9 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। सड़कों पर सन्नाटा पसरा हुआ है। अधिकतम के साथ न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हुई। मौसम विभाग ने अगले 4 दिनों तक लू का अलर्ट जारी किया है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। यूपी की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।